हनुमान जयंती के मौके पर शोभा यात्रा पर पथराव होने के कारण सुर्खियों में आए जहांगीरपुरी में अतिक्रमण हटाने के लिए कई विभागों ने संयुक्त कार्यक्रम तय किया है। 16 अप्रैल के दिन जहां दंगा हुआ, आज वहीं बुलडोजर चलने वाले चलने की तैयारियां चल रही थी और यहां मौजूद अवैध अतिक्रमण को हटाया जाने की तैयारियां चल रही थी। इसके तहत पूरे इलाके में सुरक्षा व्यवस्था को बढ़ा दिया गया। इसका पूरा अपडेट हम आपको देते हैं क्योंकि दिल्ली हाईकोर्ट में आज सुनवाई भी है और कार्रवाई पर दखल करने से पहले इनकार किया गया। वहीं सुप्रीम कोर्ट ने ही नहीं, दिल्ली हाईकोर्ट में भी अतिक्रमण हटाने के अभियान के खिलाफ याचिका डाली गई है, जिसकी सुनवाई के लिए उच्च न्यायालय तैयार हो गया है। हालांकि हाईकोर्ट ने कहा है कि वो याचिका पर सुनवाई जरूर करेगा, लेकिन इस स्थिति के मामले में कोई दखल नहीं देगा। वहीं मलबा हटाने का जो काम था वो बंद हुआ है। जैसे जैसे सुप्रीम कोर्ट के आदेश की बात एमसीडी के अधिकारियों को मिल रही है, वो इसके अनुसार काम कर रहे हैं। अब इलाके में मलबा हटाने का काम भी बंद कर दिया गया है। इस बात की पुष्टि निगम के कमिश्नर ने की है। तोड़फोड़ की कार्रवाई रुकी है और कई टीवी रिपोर्ट्स के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट का आदेश सामने आने के बाद नगर निगम के बुलडोजरों ने तोड़फोड़ का काम भले ही रोक दिया हो, लेकिन सामान आदि हटाए जाने का काम अब भी जारी है। निगम का कहना है कि उन्हें अभी तक कोई औपचारिक आदेश नहीं मिला है। जैसे ही आदेश उनके पास आएगा उसके तहत वो काम करेंगे। एनडीएमसी के मेयर बोले हैं कि हम करेंगे सुप्रीम कोर्ट के आदेश का पालन। सुप्रीम कोर्ट का आदेश सामने आने के बाद जब एनडीएमसी के मेयर से इस बारे में पत्रकारों ने सवाल किया तो वो बोले कि हम सुप्रीम कोर्ट के आदेश का पालन करेंगे और उसी के मुताबिक कार्रवाई करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने यथास्थिति को बरकरार रखने का आदेश दिया, यानी स्टेटस को की बात सुप्रीम कोर्ट ने कही है। ये हम आपको बड़ा अपडेट दे रहे हैं इस वक्त का। सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली के जहांगीरपुरी में जो अतिक्रमण हटाया जा रहा था उसमें स्थिति को बनाए रखने की बात कही है। सुप्रीम कोर्ट ने अतिक्रमण हटाने के अभियान के खिलाफ डाली गई याचिका पर यह निर्णय दिया है। अब इस मामले की सुनवाई कल होनी है और यहाँ पर जो कार्रवाई चल रही थी उसके बारे में हम आपको बता दें कि यहाँ पर मकानों का अवैध हिस्सा गिराया जा रहा था। एमसीडी के बुलडोजरों ने कई मकानों का अवैध हिस्सा गिरा दिया, जबकि जितना हिस्सा वैध था उसे छोड़ दिया गया। और बुलडोजर के ड्राइवर से भी यहाँ पर बातचीत की जा रही थी तो वो बोला है कि हटाए या अवैध निर्माण जो है वो हटाए जाएंगे। एक बुलडोजर चालक ने एक न्यूज़ एजेंसी एनआई से बात करते हुए कहा है कि जो भी झुग्गियां और दुकानें सड़क पर बनाए गए हैं उन्हें हटाए जाने के निर्देश मिले हैं। तो यहाँ पर जब पीड़ितों से बातचीत की जा रही तो उनका क्या वर्जन है वो भी हम आपको बता देते हैं कि 15 साल से ये अवैध दुकानें एमसीडी को नहीं दिखाई दे रही थी जिन दुकानों को हटाया जा रहा है। उनमें से एक को चलाने वाली महिला से जब सवाल किया गया कि क्या 15 साल से नगर निगम को अवैध दुकान नहीं दिखाई दे रही थी, हिंदू मुस्लिम के झगड़े में हमारी दुकान को तोड़ दिया गया है, पहले क्यों नहीं तोड़ा गया, ये पीड़ितों का कहना है। वहीं बुलडोजर की कार्रवाई पर राहुल गांधी ने सीधे सीधे प्रधानमंत्री मोदी पर और सरकार पर निशाना साधा है। राहुल गांधी ने देश में हो रही बुलडोजर की कार्रवाई और कोयले की कमी दोनों को लेकर ट्वीट किया है। अपने ट्वीट में राहुल गांधी ने लिखा है कि आठ साल की बड़ी चर्चा के परिणाम स्वरूप भारत के पास सिर्फ आठ दिनों का कोयला भंडार है। मोदी जी, महंगाई का दौर चल रहा है, बिजली कटौती से छोटे उद्योग धराशायी हो रहे हैं, जिससे नौकरियों का और नुकसान होगा। मोदी जी, नफरत के बुलडोजर चलाना बंद करो और बिजली संयंत्रों को चालू करो। और ये एक बड़ा हमला है, यानी आप देख सकते हैं राजनीति भी इस पूरे मामले में कैसे गर्मा गई है। वहीं पूरी दिल्ली में ऐसी ही कार्रवाई होगी, ये एनडीएमसी के मेयर उत्तरी नगर निगम के जो हैं राजा इकबाल सिंह, उन्होंने कहा है। उन्होंने कहा है इस अतिक्रमण हटाओ कार्रवाई को लेकर कि अभियान पूरी दिल्ली में चलाया जाएगा। पहले भी हमने इस अभियान के लिए सुरक्षा की मांग की थी, लेकिन किसी कारणवश कोई एक्शन नहीं लिया गया। बुलडोजर ने कई अवैध दुकानों को तोड़ा है। जहांगीरपुरी में अभी तक जो कार्रवाई हुई है उसके बारे में आपको बता दें, यहाँ एमसीडी के बुलडोजर ने अपनी कार्रवाई शुरू कर दी और कई अवैध दुकानों को गिरा भी दिया। इस दौरान इलाके में सुरक्षा व्यवस्था को चाक चौबंद किया गया है। बुलडोजर के जरिए ये अतिक्रमण हटाने की कार्रवाई शुरू हुई है। जहांगीरपुरी के जिस इलाके में दंगा हुआ था वहां आज एमसीडी अवैध अतिक्रमण हटाने के लिए पहुंची है। इसके तहत इलाके में नगर निगम का बुलडोजर भी पहुंच गया। स्पेशल सीपी दीपेंद्र पाठक ने इलाके का निरीक्षण किया। स्पेशल सीपी दीपेंद्र पाठक भी जहांगीरपुरी के हालात का जायजा लेने के लिए इलाके में पहुंचे हैं। उन्होंने एमसीडी की कार्रवाई से पहले इलाके के माहौल का पैदल निरीक्षण किया है। उन्होंने कहा है कि हम नगर निगम को अतिक्रमण हटाने की कार्रवाई करने के लिए पूरी सुरक्षा मुहैया कराएंगे। इस वक्त इलाके में पर्याप्त पुलिस बल तैनात है और हमारा पूरा फोकस लॉ एंड ऑर्डर को बरकरार रखने में है। और इसके लिए बाकायदा पुलिस ने इलाके में फ्लैग मार्च भी किया था। दिल्ली पुलिस ने जिस इलाके में अतिक्रमण हटाने की कार्रवाई होनी है उस पूरे इलाके में पहले ही बुधवार सुबह ही फ्लैग मार्च किया और पुलिस नहीं चाहती है कि किसी भी हालत में इलाके में दोबारा तनाव का माहौल बने या हिंसा की कोई भी घटना हो। ये पूरी स्थिति है जहांगीरपुरी की जो हमने आपको संक्षेप में बताई है। Video desk, Amar Ujala dot com.
डाउनलोड करें अमर उजाला ऐप और पाएँ खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप फेसबुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।